चलिए start करते हैं अपना test paper इससे पहले कि अगर आपने exercises नहीं देखी हैं तो please उसका link मेरे description box में given है या आप मेरी site www.elearnmass.in पे जाकर simply अपनी class क्लिक करें, book क्लिक करें और drop down के थुरू किसी भी chapter की exercise का playlist देख सकते हैं तो चलिए start करते हैं अपना question, question में कह रहा है find the additive inverse of, additive inverse निकाल ला है हमें इन parts का, तो कैसे करेंगे, देखिए first part लिख लेते हैं हम 7 upon minus 10, additive inverse हमने सीखा था, अगर minus का a है तो plus का a हो जाएगा, plus का a है तो minus का a हो जाएगा, लेकिन अब ये plus का है या minus का है कैसे ही पता चलेगा इसमें denominator में minus है, तो सबसे पहले जब भी denominator में minus होता है, तो हम उसकी minus 1 से उपर नीचे multiply करके, minus numerator में लेके जाते हैं, या directly भी लेक सकते हैं, तो ये कितना आ गया, plus minus minus 7 वंजा 7, minus minus plus 10 वंजा 10, अब देखिए, अब ये क्या आ गई है value, minus 7 upon 10, अब इसका additive inverse निकालना है, तो इसका additive, ये minus की value हो गई है, और minus का additive inverse क्या होता है, plus की value, तो 7 upon 10 is the answer, let's do second part now, second part में कह रहा है, 8 upon 5, 8 upon 5 plus का है, तो plus की value का additive inverse क्या होता है, minus की value, तो minus का 8 upon 5 is the answer, let's do next question now, next question में कह रहा है, the sum of the two rational number is minus 4, हमें sum बता रहा है, कि दो rational number का sum minus 4 है, तो वही लिख लेंगे हम, हमें दोनो rational numbers नहीं पता है, तो let कर लेंगे, let the two rational numbers be, two rational numbers B, A and B, A और B दो rational number है, आगे क्या कह रहा है, if one of them is minus 11 upon 5, इन दोनों में से कोई सा भी एक rational number minus 11 upon 5 है, तो मान लेते है, A है हमारा minus 11 upon 5, find the other, तो हमें B की value निकालनी है, अब क्योंकि हमें sum दिया वा था, sum का मतलब plus होता है, दो rational number का sum, minus 4 दिया वा था, तो अब A की value क्या दे रहा है, minus 11 upon 5, तो minus 11 upon 5 लिख दिया, plus B equals to minus 4, अब हमें पता है, ये variable term होती है, ये constant terms होती है, तो variable term तो अपनी जगे रही, constant terms दूसरी साइट चली गए, तो ये minus की थी, दूसरी साइट जाके काई की हो जाएगी, plus की हो जाएगी, तो plus का 11 upon 5, अब कैसे solve करेंगे, देखिए, 4 के नीचे कुछ नहीं है, तो 1 लिख लेंगे, अब directly multiply कर देंगे, क्योंकि इन दोनों में कुछ भी common नहीं है, तो 5 बंसर 5, और जब भी directly multiply करते हैं, तो इसकी multiply इसकी साथ, और इसकी multiply इसके साथ, तो minus 4 की multiply 5 में, plus 11 की multiply 1 में, तो ये कितना आ जाएगा, तो ये आ गया हमारा, minus plus minus, 4 5s are 20, plus 11 1s are 11, upon 5, तो B की value कितनी आ जाएगी, देखे, दोनों opposite sign हैं, आपस में, subtract हो जाएगे, और sign बड़ी वाली value का लग जाएगा, तो 20 में से 11 गया, और बड़ी वाली value minus की थी, इसलिए minus लगा दिया, तो minus 9 upon 5, तो इसका मतलब हमारा दूसरा rational number कितना आ गया, minus 9 upon 5 is the answer, let's do next question now, next question में कह रहा है, what should be added to minus 3 upon 5, minus 3 upon 5 में क्या add करें, to get 2 upon 3, जिससे की हमें 2 upon 3 मिल जाए, तो हमें वो number नहीं पता है कि क्या add करना है, तो हम let कर लेंगे, let the number be a, या x, कुछ भी मान सकते हैं variable, अब हमें पता चल गया, x को add किया, हमने, minus 3 upon 5 में, यही कह रहा है, क्या add करें, minus 3 upon 5 में, तो x अड़ किया, minus 3 upon 5 में, जिससे की हमें क्या मिल गया, 2 upon 3 मिल गया, तो 2 is equal to 2 upon 3, अब इससे solve करनेंगे, तो x तो as it is आएगा, अब देखें, plus minus, minus होता है, minus 3 upon 5, और equal to 2 upon 3 as it is, अब variable term एक साइट, और constant terms दूसरी साइट, तो यहाँ पे, यह अपनी जगे रहा, यह दूसरी साइट जाएगा, तो minus का था, तो का हो जाएगा, plus का हो जाएगा, plus का 3 upon 5, तो x की value कितनी आएगी, देखें, 3 और 5 में कुछ भी common नहीं है, अपस में multiply कर देंगे, 10 plus 3, 3 is 9, अपन 15, तो x कितना आगया हमारा, 10 plus 9 is 19 upon 15, तो इसका मतलब minus 3 upon 5 में क्या अट किया, 19 upon 15 अट किया, तो हमारा answer कितना आजाएगा, 2 upon 3 आजाएगा, answer, let's do next question now, next question में कह रहा है, what should be subtracted from minus 3 upon 4, minus 3 upon 4 में से क्या subtract करें कि हमें minus 1 upon 2 मिल जाएगा, तो वो number हमें नहीं पता है कि किसे subtract करना है, तो हम उसको x मान लेते हैं, कोई भी variable मान सकते हैं, let the number be x, अब देखें, subtraction के case में, spatially देखें, subtract, हमें कौन सा number subtract करना है, x सब्ट्राक्ट करना है, from किस में से, minus 3 upon 4 में से, जिसे की हमें क्या मिल जाएग, minus 1 upon 2 मिल जाएग, अब इस statement को देखें करिए, from के बाद वाली डिजिट पहले आती है, सब्ट्राक्शन का case है, इसलिए माइनस लग जाएगा, और from के पहले वाली डिजिट बाद में आती है, equals to minus 1 upon 2, अब minus x अपनी जगे रहा, minus 1 upon 2 अपनी जगे रहा, और minus 3 upon 4, minus का था उधर जाएगे काई का हो जाएगा, plus का हो जाएगा, plus का 3 upon 4 हो गया, अब minus x as it is रहा, 2 और 4 में कुछ common है, तो हम क्या करेंगे, LCM ले लेंगे 2 और 4 का, तो 2 1s are 2, 2 2s are 4, again 2 1s are 2, तो LCM कितना आ गया, 4, तो 4 आ गया, अब देखे, minus 1 as it is, 2 में क्या multiply करूं कि 4 आ जाए, तो 2 2s are 4, plus 3 as it is, और हमें पता है, 4 1s are 4, तो 1 आ गया, तो ये कितना आ गया, minus x as it is, अब देखे, minus plus, minus, 2 1s are 2, plus 3 1s are 3, upon 4, तो ये minus x कितना आ गया, अब क्योंकि उपर, दोनो opposite sign values हैं, आप उसमें subtract हो गई, और sign बड़ी वाली value का लग गया, क्योंकि 3 plus का था, तो plus का हो गया, 1 upon 4, अब ये minus x की value आईए, हमें लेकिन x की value निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे, देखे, जब भी minus इधर होता है, और plus इधर होता है, तो हम directly minus उधर पहुचा देते हैं, कैसे जाता है, ये उधर जाएगी, तो plus की value हो जाएगी, और 1 upon 4 इधर आएगा, तो minus का हो जाएगा, तो या तो ऐसे कर लिजे, या directly लिख दीजे, तो देखे, x equals to minus 1 upon 4 लिख दीजे, या देखे, और, अगर आप देखेंगे, इसको उधर ले गया, तो ये plus का हो गया, ये x इधर आगया, अब ये इधर ले आए, तो minus plus का था, minus का हो गया, तो भी यही answer आया, same, तो हमने इसलिए, आप चाहें तो directly ऐसे भी लिख सकते हैं, तो हमें पता चल गया, कि minus 1 upon 4, subtract करेंगे, minus 3 upon 4 में से, तो हमारा कितना आजाएगा, minus 1 upon 2 आजाएगा, answer, multiplicative inverse of, हमें multiplicative inverse निकालना है, किसका, first part कहारा है, minus 3 upon 4 का, तो multiplicative inverse, अगर आपने में लास्ट वीडियो देखी हो, मैंने आपको बताया था, multiplicative inverse का मतलब होता है, reciprocal, minus sign तो अपनी जगे रहेगा, लेकिन जो denominator में है, ये value denominator में है, तो वो numerator में आजाएगी, और numerator वाली value, denominator में आजाएगी, तो minus 4 upon 3 हो जाएगा, multiplicative inverse किसका, minus 3 upon 4 का, इसी तरीके से second part करते है, second part में कह रहा है, 11 upon 4 का multiplicative inverse क्यों होगा, तो देखिए, 4 denominator से numerator में आगया, और 11 numerator से denominator में आगया, 4 upon 11 is the answer, let's do next question now,